Gaganyaan mission पर भेजे जाने वाले एस्ट्रोनॉट्स के नामों का ऐलान कर दिया गया है। उन्हें एस्ट्रोनॉट विंग्स दिए गए। जिन एस्ट्रोनॉट्स को gaganyaan mission पर भेजा जाएगा, उनमें group captain Prashanth Balakrishnan Nair, group captain Ajit Krishnan, group captain Angad Pratap और विंग कमांडर शुभांशु शुक्ला शामिल हैं। चारों की ट्रेनिंग रूस में हुई है। चुने गए चारों एस्ट्रोनॉट्स बेंगलोर स्थित एयरफोर्स के aircraft and systems testing establishment के टेस्ट Pilots हैं। एस्ट्रोनॉट बनने के लिए बड़ी संख्या में Pilots ने एप्लीकेशन दी थी। इनमें से 12 ने सितंबर 2019 में पहले लेवल का सिलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट किया था। इसके बाद कई राउंड के सिलेक्शन राउंड के बाद चार को सिलेक्ट किया गया। जून 2019 में इसरो और रूस की Space एजेंसी के बीच Pilots की ट्रेनिंग के लिए करार हुआ था। इसके बाद इन Pilots को रूस के Yuri Gagarin cosmonaut training centre भेजा गया। यहाँ पर फरवरी 2020 से मार्च 2021 तक इनकी ट्रेनिंग हुई। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स में ये भी कहा जा रहा है कि इन एस्ट्रोनॉट्स में से किसी एक को अमेरिकी Space एजेंसी nasa भी ट्रेनिंग देगी। यह ट्रेनिंग 2024 के आखिर में इंटरनेशनल Space स्टेशन के एक मिशन के लिए होगी। अगर हम लोग gaganyaan mission के ऊपर बात करें तो gaganyaan mission भारत का मानवयुक्त अंतरिक्ष प्रोग्राम है। तो gaganyaan mission इंसानों को अंतरिक्ष में भेजना इनका एक मिशन है। इनकी लॉन्चिंग 2024 में अनुमानित है और इसके ऊपर करीब करीब दस हजार करोड़ रुपये का खर्च आया है। Gaganyaan mission 300 से 400 किलोमीटर ऊपर धरती के निचले ऑर्बिट में यानी कि लो अर्थ ऑर्बिट में जाएगा और 15 अगस्त 2018 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मिशन का ऐलान किया था। इस कार्यक्रम के तहत कुल तीन उड़ानें पृथ्वी की निचली कक्षा में भेजी जाएगी। इनमें से दो मानव रहित उड़ान होगा और एक उड़ान इंसानों को साथ लेकर जाएगा। Gaganyaan फर्स्ट देश की तकनीकी क्षमताओं को बढ़ाएगा और साइंटिफिक रिसर्च और डेवलपमेंट में महत्वपूर्ण योगदान देगा। Gaganyaan टू यह मिशन भी एक मानव रहित मिशन होगा जिसकी अगले साल लॉन्च होने की संभावना है। इसरो के अनुसार मानव रहित मिशनों का उद्देश्य टेक्नोलॉजी का प्रदर्शन और सुरक्षा को सुनिश्चित करना होगा। वहीं Gaganyaan थ्री मिशन यह पहला चालक दल वाला gaganyaan mission होगा जिसे 2024 में लॉन्च किए जाने की उम्मीद है। हम लोगों का अगर का ये मिशन सफल रहता है तो भारत अमेरिका, चीन और सोवियत यूनियन के बाद अंतरिक्ष में इंसानों को भेजने वाला चौथा देश बन जाएगा। इससे पहले सोवियत रूस 12 अप्रैल 1961 को यूरी गागरिन 108 मिनट तक Space में रहे थे। उसके बाद अमेरिका 5 मई 1961 को एलन शेफर्ड 15 मिनट Space में रहे थे और चीन 15 अक्टूबर 2003 को यांग लिवेड 21 घंटे Space में रहे। और अगर भारत इस मिशन में सफल रहता है तो भारत Space में समय बिताने वाला सोवियत रूस, अमेरिका और चीन के बाद चौथा देश बन जाएगा।